7 फ़रवरी और 8 फ़रवरी का दिन सिंह राशि के लोगों के लिए कैसा होने वाला है। जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। और आज की इस वीडियो में मैं बात करूंगी इन दो दिनों के सिंह राशिफल के बारे में। ये दो दिन आपके लिए कैसे होने वाले हैं, कौन से योग बनेंगे, क्या नक्षत्र होंगे और इनका प्रभाव कैसे आपकी दिनचर्या को प्रभावित करेगा। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें और चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके जाएं। तो सबसे पहले इन दो दिनों के तिथि नक्षत्र के बारे में जान लेते हैं। तो देखिए, 7 फरवरी बुधवार का दिन है और ये कृष्ण पक्ष की द्वादशी तिथि रहेगी। पूर्व साढ़ा नक्षत्र रहेगा और ये जो नक्षत्र है एक शुभ नक्षत्र है। वज्र नाम के योग के साथ दिन की शुरुआत होगी, लेकिन सुबह को ही फिर सिद्धि नाम का योग बन जाएगा, जिसके स्वामी होते हैं गणेश भगवान। चंद्रमा धनु राशि में है, सूर्य मकर राशि घनिष्ठ नक्षत्र में है। अब 8 फरवरी की बात करें तो 8 फरवरी का दिन गुरुवार का दिन है। कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी तिथि सुबह ग्यारह से सत्रह, ग्यारह बजकर सत्रह मिनट तक है, उसके बाद चतुर्दशी लग जाएगी और उत्तर साढ़ा नक्षत्र रहेगा जो कि शुभ नक्षत्र है। यहाँ सिद्धि नाम का योग इस दिन भी बनेगा, जिसके स्वामी भगवान गणेश है और एक शुभ योगों की श्रेणी में आता है। चंद्रमा इस दिन राशि बदल जाएंगे। चंद्रमा राशि बदलकर मकर राशि में प्रवेश कर जाएंगे। अब मकर राशि में पहले से ही सूर्य मौजूद हैं, मंगल 5 फरवरी को आ गए थे, बुध भी मौजूद हैं और चंद्रमा यहाँ आ गए हैं, तो चतुर्ग्रही योग का निर्माण हो गया है। साथ में यहाँ महालक्ष्मी योग भी बना है। ये हो गई हमारी ग्रहों की स्थिति। अब इसी के आधार पर जानेंगे कैसे परिवर्तन आपको देखने को मिलेंगे, क्या उपाय कर सकते हैं, क्या शुभ रंग रहेगा और क्या शुभ समय आपके लिए रहेगा। पहले 7 फरवरी के बारे में ही हम जान लेते हैं कि 7 फरवरी का दिन आपको किस तरह से प्रभावित करेगा। चंद्रमा धनु राशि के हैं, यानी आपके पंचम भाव के चंद्रमा हैं। एक तो आपका जो व्यवहार है वो काफ़ी मिलनसार होगा। लोगों से मिलने जुलने, उनसे बात करने के लिए ये दिन आपके लिए काफ़ी परफेक्ट होने वाला है। आपके कार्यस्थल पर भी चीज़ें आज अच्छे से काम करेंगी और ऐसा भी हो सकता है कि जो नज़रें हैं वो आपके ऊपर हों लोगों की। तो आपके अंदर आज अपने काम के प्रति जो मेहनत है, जो समर्पणता है, वो दिखाई देगा, जो काफ़ी प्रशंसा के लायक होगा और आपको वो प्रशंसा देखने को भी मिलेगी। इस दिन इन प्रशंसाओं के कारण और अपने ज्ञान के कारण आपको खुद पर घमंड ना हो, इस चीज़ का ध्यान रखें और अपना श्रेष्ठ काम ऐसे ही करते रहें। आप अपनी सोच से अधिक अपने लक्ष्य को पूरा करने के करीब होंगे। अपने काम पर आप फोकस कर पाएंगे। पंचम भाव जो है, पंचम भाव में आपके राशि के स्वामी खुद बैठे हुए हैं और यहाँ पंचम भाव के ही कारक भी होते हैं। तो एक तो बुद्धि बहुत अच्छे तरीके से काम करेगी। चंद्रमा वहाँ आ चुके हैं, थोड़ा सा भटकाने का काम ज़रूर कर सकते हैं, लेकिन मंगल भी यहाँ विराजमान है। तो एक तो आपकी जो सोच है वो अपने लक्ष्य को पूरा करने की तरफ ज़्यादा रहेगी और ये दिन आपके लिए खुशी मनाने का दिन भी रहेगा। आप अपने परिवार के साथ रात कहीं डिनर पर भी जा सकते हैं।
इस दिन शाम का समय पाँच बजे के बाद का समय आपके लिए बहुत ही शुभ दिखाई दे रहा है और गहरा लाल रंग या फिर ब्लैक कलर ये आपके लिए आज के दिन बहुत ही शुभ है। इन रंगों का प्रयोग आप आज कर सकते हैं। कोई भी चीज़ है, कोई भी बात है आपके सामने आई, लेकिन उस तिल का ताड़ बनाने की कोशिश बिल्कुल ना करें, इस चीज़ का भी ध्यान रखना है। छोटी छोटी बातें हैं जिनका आपको ध्यान रखने की आवश्यकता होगी। स्वास्थ्य ठीक ठाक है, अगर स्वास्थ्य में पहले से दिक्कतें चल रही हैं तो ध्यान रखने की आवश्यकता है, तो थोड़ा सा तो अपनी तरफ ध्यान देना बनता है। एक तरफा प्रेम है तो वहाँ भी वो खतरनाक आपके लिए साबित हो सकता है। आपके ऑफिस का माहौल अच्छा रहेगा और इस राशि के जो लोग हैं वो अपने अपने खुद को समझाने की कोशिश भी, खुद को समझने की कोशिश भी करेंगे, खुद का आकलन भी कर पाएंगे। खुद का आकलन करने से आपको चीज़ों के बारे में अच्छे से पता चलेगा, आप क्या कर रहे हैं, क्या चीज़ें ठीक कर रहे हैं, किन चीज़ों पर आपको ज़्यादा ध्यान देना है। तो अपने लिए वक्त ज़रूर निकालें। हमेशा कभी ना कभी एक दो बार अपना व्यक्तित्व का आकलन खुद से ज़रूर करना चाहिए। वैवाहिक जीवन ठीक ठाक है, प्रेम जीवन भी ठीक ठाक ही है, लेकिन व्यवसाय करने वाले लोगों के लिए आज का दिन अच्छा है। आज का दिन इन लोगों के लिए अपने काम को आगे बढ़ाने का भी कह सकते हैं और घर परिवार में कोई मांगलिक कार्यक्रम होता हुआ भी दिखाई दे रहा है। अपने पार्टनर के साथ आप आज कहीं घूमने की प्लानिंग भी कर सकते हैं। आर्थिक स्थिति ठीक ठाक रहेगी और कोई नया कौशल सीखने की इच्छा आपके मन में जागेगी, क्योंकि आपका पंचम भाव बुद्धि का भाव भी है, इंटेलिजेंसी का भाव भी है, जहां कई ग्रह एक साथ मौजूद हैं। तो मन में कई सारी इच्छाएं एक साथ जागृत होंगी। कुछ सीखने की इच्छा, कहीं इन्वेस्टमेंट करने की इच्छा, कुछ नेतृत्व करने की इच्छा, राजनीति के क्षेत्र से जुड़े हैं तो उसमें भी कुछ अच्छा करने की इच्छा, तो कई सारी चीज़ें एक साथ आज मन में उठ रही होंगी। अपने स्वास्थ्य को अच्छा रखने के लिए आप कुछ एक्सरसाइज वगैरह ज़रूर कर सकते हैं, क्योंकि एक्सरसाइज करेंगे आपका आपकी हेल्थ अच्छी रहेगी, तभी तो आप सभी चीज़ों पर ध्यान दे पाएंगे। तो इन चीज़ों की तरफ आपको ज़्यादा से ज़्यादा ध्यान देना है। अब बात करते हैं आठ फ़रवरी के बारे में। तो आठ फ़रवरी के दिन पहली चीज़ तो चंद्रमा का राशि परिवर्तन हुआ और चंद्रमा भी आ गए हैं आपके मकर राशि में। मकर राशि की यानी कि ये छठा भाव है। अब यहाँ एक तो आपको अपने स्वास्थ्य का थोड़ा सा ध्यान रखना है, कुछ मौसमी बीमारियां परेशान कर सकती हैं। साथ ही अपने शत्रुओं के ऊपर आप हावी रह सकते हैं। कोई कोर्ट कचहरी में आ, कोई केस चल रहा था तो वहाँ भी आपको अच्छी रिजल्ट मिलने की उम्मीदें बनी हुई हैं। आप पाएंगे कि आपके करियर में आपके लिए बहुत सी ऐसी आश्चर्यजनक बातें छुपी हुई हैं और कोई आपको अपने कार्य की क्षमता को जांच रहा होता है, इस तरह की चीज़ें आपको दिखेंगी, लेकिन आपसे वो प्रभावित होंगे, आपके काम से प्रभावित होंगे। अगर आपके पास जॉब नहीं है तो आपको जॉब का निमंत्रण मिल सकता है, तो मौके का लाभ ज़रूर उठाएं, क्योंकि आप अपने करियर में आगे जा सकते हैं अगर सही समय पर आप अच्छा डिसीज़न ले लें। जो व्यवसाय करने वाले जातक हैं उनके लिए ठीक ठाक है।
व्यावसायिक साझेदारी ये आपके लिए अच्छा रहेगा, लेकिन यहाँ कोई आपके व्यवहार का नाजायज़ फ़ायदा उठा सकता है। आपकी बातों से वो चीज़ों को अलग तरीके से उनका फ़ायदा उठाने की कोशिश कर सकता है, तो थोड़ा ध्यान रखें। बाकी धन संपत्ति के मामले में दिन अच्छा है, आर्थिक स्थिति ठीक ठाक रहने वाली है, आपकी जो निर्णय लेने की क्षमता है वो काफ़ी अच्छी रहेगी। कोई भी रिश्तों में गलतफहमी थी, तनाव था तो उसको दूर करें, और जिसे दूर होने में कुछ समय भी लगेगा, लेकिन एक दूसरे के साथ बैठकर बात करने से, बातचीत से आराम से हल निकाला जा सकता है किसी भी चीज़ का। तो समस्या को चर्चा, समस्या के बारे में चर्चा से ना बचें, क्योंकि चर्चा से ही समाधान आपका निकलेगा। तो इन चीज़ों का आपको अच्छे से ध्यान रखना है। बाकी जो मंगल का राशि परिवर्तन हुआ है वो कहीं ना कहीं आपके लिए कुछ पॉजिटिविटी भी लेकर आया है, और कुछ सावधानियां जैसे हेल्थ के लिए आपको सावधानी रखनी है, हेल्थ का ज़्यादा आपको ध्यान रखने की आवश्यकता यहाँ दिखाई दे रही है। स्टूडेंट्स की बात करते हैं तो स्टूडेंट्स के लिए जो 7 फरवरी का दिन है वो काफ़ी अच्छा रहने वाला है, आप अपना पूरा फोकस कर पाएंगे। लेकिन जो 6 फरवरी का दिन है वो जो प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, उनको ज़्यादा फोकस करने की आवश्यकता है। अगर आप अपनी ध्यान को बिल्कुल अच्छे से रखेंगे, क्योंकि मंगल आ चुके हैं आपके छठे भाव में, तो अगर यहाँ आपकी राशि के स्वामी भी बैठे हैं 13 फरवरी तक, जितना ज़्यादा फोकस आप इस समय कर पाएंगे उतना ज़्यादा लाभ आप देख सकते हैं। अगर आपने अपने आप को थोड़ी सी भी ढील दी है तो उसकी परेशानी आप झेल सकते हैं। अब उपाय की बात करेंगे कि क्या उपाय आप कर सकते हैं। तो उपाय करने के लिए सूर्यदेव को जल दें, इस कार्य को करें, और साथ ही हनुमान चालीसा का पाठ आपको करना चाहिए, हनुमान उपासना आपको करनी चाहिए। चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।